कहाँ रिंग बाँध बनलो? एते दिन भए गेलै पाँच साल में। लोगों ने मुझे सीधा विधायक बनाया। कोई अपराधी किस्म का व्यक्ति होता है तो अपने अपराध के संरक्षण के लिए राजनीति करता है। ये बाढ़ तो एक सामान्य सी बात हो गई है। हर साल बाढ़ आती है, हर साल लोग त्रस्त होते हैं। मैंने रिंग बाँध की बात उठाई। ये मुझसे पहले मुख्यमंत्री जी के पास में सारा रिपोर्ट, सारे विभाग के लोगों को मुख्यमंत्री जी ने उसी वक्त बुलाया। तो हम लोग लगातार इसी तरह की चीजों में लगे हुए हैं। वो इस तरीके की बात करते हैं सिर्फ एक छिछोड़ी राजनीति करने के लिए। तक गंगा में किसी भी प्रकार का कार्य नहीं किया जा सकता है। गंगा के तटबंध पर कोई भी अस्थायी निर्माण है। वो भी अचानक से केजरीवाल बनने के प्रयास में है, लेकिन उनको किसी अन्ना की जरूरत उनको भी पड़ेगी।
नमस्कार, मैं हूँ साकेत कुमार। अभी आप देख रहे हैं केबी न्यूज़ नेटवर्क। जी हाँ, अभी मैं मटिहानी विधायक राजकुमार जी के साथ हूँ और मैं बता दूँ, हाल ही में देखा गया इनके पोस्ट के माध्यम से कि माननीय नीतीश जी से मिल के आए हैं रिंग बाँध को लेकर। क्या कहिएगा सर, आपकी मुलाकात माननीय नीतीश जी से हुई, क्या कुछ बातें हुई, क्या कुछ रिंग बाँध को लेकर, क्योंकि अभी मटिहानी का सीमा का जो हालात है बाढ़ को लेकर, उस पर क्या कुछ आश्वासन नीतीश जी के द्वारा मिला?
देखिए, गंगा के किनारे का जो हम लोग सब बसे हुए लोग हैं, उनके लिए बाढ़ तो एक सामान्य सी बात हो गई है। हर साल बाढ़ आती है, हर साल लोग त्रस्त होते हैं, फसल बर्बाद होती है, लोगों को दिक्कतें होती हैं। और आपको पता हुआ कि 2022 का जो बाढ़ था वो अपने आप में एक आ, मुझे लगता है सबसे बड़ी बाढ़ लोगों की याददाश्त में, आ, इससे बड़ी बाढ़ कभी नहीं आई। और उसी वक्त मुख्यमंत्री मटिहानी क्षेत्र का दौरा किए थे और उस दौरे के दरमियान ही हमने उनसे आग्रह किया था कि एक यदि रिंग बाँध बन जाए, गुप्ता लखमीनिया बाँध, और जो उस पार जो आबादी है गंगा के बीच में, तो यहाँ के बहुत लगभग दो लाख की आबादी को बाढ़ से अस्थायी राहत मिल जाएगा। और मुख्यमंत्री ने इस बात को तत्क्षण स्वीकार किया था और उसी वक्त एक प्रस्ताव पारित हो गया था। दूसरे दिन विभाग की बैठक हो गई और मुख्यमंत्री जी के पास वो प्रस्ताव चला गया था। और इस बीच में लगातार विधानसभा में हमने इस बात की चर्चा की, प्रश्न के माध्यम से या जब भी कोई डिस्कोर्स हुआ तो उसमें मैंने रिंग बाँध की बात उठाई और मुख्यमंत्री जी ने हमेशा उसके प्रति सकारात्मक पहल किया, विभाग को सकारात्मक पहल करने का निर्देश दिया। आपको याद होगा कि जब ये संजय झा भी उस वक्त सिंचाई मंत्री थी, उन्होंने भी इस क्षेत्र का दौरा किया। रिंग बाँध से संबंधित जीएफसीसी की पूरी टीम के साथ मैंने खुद जहाँ से जहाँ तक रिंग बाँध बनना है वहाँ तक का दौरा किया और उस, तो अभी उस प्रक्रिया में एक सर्वे का भी कार्य चल रहा है। कल इसी सिलसिले में, चूंकि बाढ़ अभी भी आई है, लोगों को काफ़ी दिक्कतें हैं, मैं मुख्यमंत्री जी से मिला था और मुख्यमंत्री जी को समस्या से अवगत कराया। और आपको ये जान के खुशी होगी कि मुझसे पहले मुख्यमंत्री जी के पास में सारा रिपोर्ट था। उन्होंने पढ़ना शुरू किया कि चित्रौर में ये स्थिति है, आ, आ, नया गांव में ये स्थिति है, सिंहपुर में ये स्थिति है, सारा रिपोर्ट, यानी मुख्यमंत्री खुद उसके प्रति काफ़ी सजग और चिंतित रहते हैं और सिंचाई मंत्री भी थे। उन्होंने तत्काल मैंने फिर से उनको याद दिलाया कि सर रिंग बांध जो बनना था उसके संबंध में अभी क्या प्रगति हुई है, अगर वो जल्दी से जल्दी हो जाए तो लोगों को भी राहत मिलेगी और सरकार को जो आपदा में खर्च करना पड़ता है वो भी सरकार को नहीं करना पड़ेगा। और अभी पिछला जो सत्र हमारा गया उसमें भी मैंने पत्र दिया था, सारे विभाग के लोगों को मुख्यमंत्री जी ने उसी वक्त बुलाया, पूछा कि क्या स्थिति है और अभी जो वर्तमान सिंचाई मंत्री हैं उनको भी निर्देश दिया कि आप तत्काल इसका एक विभागीय बैठक कीजिए और वहाँ पे जाके फिर से एक बार विधायक के साथ में जाइए और देखकर इसके लिए जो भी हो सकता है जल्दी से जल्दी किया जाए। तो हम लोग लगातार इसी तरह की चीज़ों में लगे हुए हैं और मेरे लिए मेरे मटिहानी विधानसभा का सर्वांगीण विकास हो और जो वहाँ की समस्याएं हैं उनका अस्थायी निदान हो, उसके लिए हम लोग प्रयासरत हैं। और जब कोई योजना बड़ी होती है तो उसमें निश्चित रूप से थोड़ा समय भी लगता है। और आपको तो जानकारी होनी चाहिए, क्या आप, मुझे नहीं लगता है कि किसी भी जनप्रतिनिधि ने उस रिंग बांध के बारे में कभी उनके सोच में भी आया था कि ये अगर हो जाए तो समस्या से निदान हो सकता है। लेकिन जब वो सोच पटल पे आती है किसी के द्वारा, सरकार के द्वारा या किसी प्रतिनिधि के द्वारा, तो लोग उस पर राजनीति करना शुरू कर देते हैं कि कहाँ रिंग बांध बन लो, इतने दिन भै गए पाँच साल में, जो पंद्रह साल में जिनके सोच में रिंग बांध, जिनके सोच में डिग्री कॉलेज नहीं आई, वो इस तरीके की बात करते हैं सिर्फ एक छिछोड़ी राजनीति करने के लिए, वो मटिहानी की जनता को ठगने के लिए। मैं कोई राजनीतिक नहीं हूँ और मैं आया हूँ अपने विधानसभा में लोगों के आशीर्वाद से, तो मटिहानी का जो भी बेहतर हो सके उसके लिए जो मेरी शक्ति है, जो शक्ति प्रदत्त है जनता के द्वारा ही, उसी शक्ति का उपयोग हम सरकार के समक्ष करते हैं और प्रयास कर रहे हैं कि वो तमाम जो सपने हैं मटिहानी के वो पूरे हों। सपने पूरे होने में कोई जादू की छड़ी किसी के पास नहीं होता है, न सरकार के पास है न एक सामान्य से जनप्रतिनिधि के साथ है। लेकिन बार-बार आपकी आवाज़ को विधानसभा पे उठाना और विधानसभा के अतिरिक्त भी अपने नेता के सामने, मुख्यमंत्री जी के सामने में संबंधित विभाग को इसके लिए पहल करने के लिए हमने कहा है, तो हम पूरी तरह से आश्वस्त हैं।
जो भी समय लग रहा है टेक्निकल बातों की वजह से समय लग रहा है। पुणे की एक कंपनी को सर्वे करने के लिए भी दिया गया है। ये भी कल ही निर्देशित किया गया कि सर्वे का क्या रिपोर्ट आया, सर्वे की क्या स्थिति है, वो बताया जाए। तो सब कुछ सकारात्मक ही है और लगातार हम मुख्यमंत्री जी से मिलते रहते हैं और उनका आशीर्वाद मिलते रहता है, क्योंकि हम विकास के अलावा और कोई बात करते नहीं हैं वहाँ पे अपने क्षेत्र की।
बाढ़ का जो अभी हालात है सर, उसको लेकर जो अभी आपने मिल के आए नीतीश जी से, तो कब से ये कार्य रिंग बाँध का जो है शुरुआत किया जाएगा?
देखिए, वो ये एक प्रक्रिया है और इस प्रक्रिया में आपको मैंने बताया जैसे कि इसमें इन्वॉल्वमेंट जीएफसीसी का भी होता है, गंगा फ्लड कंट्रोल कमीशन का। गंगा के ऊपर कोई भी तटबंध का निर्माण होगा तो उसमें जीएफसीसी का रिपोर्ट अपेक्षित है। वो जब तक उनका एनओसी नहीं मिलेगा तब तक गंगा में किसी भी प्रकार का कार्य नहीं किया जा सकता है, गंगा के तटबंध पर कोई भी अस्थायी निर्माण। और जीएफसीसी का भी हमने आपको पता होगा, मैं पूरी जीएफसीसी की टीम के साथ में हम लोग वहीं सिमरिया से शुरू हुए और यहाँ खरमपुर तक हम लोग जीएफसीसी के टीम के साथ आए और एक एक पॉइंट पे गए कि कहाँ पे क्या स्थिति है। हम लोग उस वक्त सीमा भी गए बबुरबन्नी के पास। तो टीम का जो रिपोर्ट है वो क्या रिपोर्ट टीम ने दिया है अभी, और जीएफसीसी एक केंद्रीय संस्था है, केंद्रीय संस्था ने अभी क्या रिपोर्ट दिया है, सारा चीज मुख्यमंत्री जी ने कहा है। और उस रिपोर्ट के जीएफसीसी के बाद एक पुणे बेस्ड कंपनी को इसका सर्वे का कार्य सौंपा गया था, तो उस रिपोर्ट की भी क्या स्थिति है, ये सारी चीज़ें मुख्यमंत्री जी ने कहा है संबंधित विभाग को जल्द से जल्द वो रिपोर्ट समर्पित करके और इसके आगे सकारात्मक कार्रवाई हो, और ताकि हम लोग उस दिशा में आगे जल्दी से जल्दी बढ़ सकें, यथाशीघ्र इस रिंग बाँध का निर्माण हो, इसके लिए हम प्रयासरत हैं और हमको उम्मीद है पूरी कि ये निश्चित रूप से बनेगा।
हाँ सर, कुछ चुनाव से रिलेटेड बात कर लूँ। विधानसभा चुनाव काफ़ी नज़दीक आ गया है और जो भी जनप्रतिनिधि हैं कभी अपने अपने क्षेत्रों में जोर शोर से जो है घूमना शुरू कर दिए हैं। एक तरफ जो है जनसुराज भी अपना ताकत दिखाने को तैयार है कि भाई हम भी जो है इस बार मैदान में सातों सीट पे लड़ रहे हैं। तो क्या लग रहा है आपका, क्या आप भी मैं मान लीजिए मटिहानी विधानसभा में जाते हैं, क्या लग रहा है जनता आपसे कितना खुश है? जनता का ऐसे आरोप भी है आपके ऊपर कि है राजकुमार जी जो हैं कार्य नहीं उस टाइप से कर पाए हैं, तो क्या कहना है?
देखिए, जनता का आरोप तो नहीं है, ये कुछ वेस्टेड इंटरेस्ट का आरोप हो सकता है। और आपको अगर कार्य नहीं दिख रहा है, मैं मीडिया के बंधुओं से कहूँगा, चाहे सड़क का क्षेत्र हो, स्कूल का क्षेत्र हो, स्वास्थ्य का क्षेत्र हो, मेरे द्वारा जितने भी कार्य किए गए हैं शायद उसको हम लोग प्रचारित उस तरीके से नहीं कर पाए हैं।
जिसकी वजह से आप भी, आप मटिहानी की सड़कों पे आज से पाँच साल पहले भी चला करते थे और आज भी चलते हैं तो आपकी सोच है कि आपको बताना लोगों को। और मैं लगातार लोगों के बीच में बना हुआ हूँ। ये अलग बात है कि लोगों ने मुझे सीधा विधायक बनाया। मैंने बिना राजनीति किए हुए मैं विधायक बना हूँ ये लोगों के आशीर्वाद से। और अब लोगों के बीच में जाने का काम हमने लगातार किया है। लगातार पिछले एक भी दिन मेरा ऐसा नहीं है कि मैं अपने क्षेत्र में नहीं गया हूँ। क्षेत्र मेरा बड़ा है। लोगों लोगों ने मुझे विधायक बनने से पहले बहुत कम लोगों ने देखा था, बहुत कम लोग जानते थे। तो अभी भी हम जहाँ जहाँ भी जा रहे हैं तो मेरे लिए निश्चित रूप से वो आ, लोगों को लगता है कि मटिहानी के विधायक को हमने कम देखा है। नहीं देखा है ये कोई नहीं कर सकते हैं। अब हम आज अगर सामो में है तो उसी वक्त हम मटिहानी क्षेत्र में नहीं रह सकते हैं और सामो के भी सभी क्षेत्र में एक साथ हम नहीं रह सकते हैं। तो हमने लगातार प्रयास किया है और जनता की कोई शिकायत यदि है मेरे ऊपर तो मैं उस शिकायत को भी दूर करने का प्रयास करूँगा। राजनीति मेरा कोई मकसद नहीं है। मेरा मकसद है जिस उद्देश्य से लोगों ने मुझे चुना है उस उद्देश्य की पूर्ति करना। राजनीति जिनका मकसद है वो लोग अपनी अपनी राजनीति करते रहें, मुझे इसमें कोई गुरेज नहीं। चुनाव तो आने वाला है, एक साल में चुनाव भी होगा और उसमें तमाम तरह की पार्टियाँ अपना जो आजमाइश करती हैं। आपने पीके की बात करी तो वो भी एक अपने अपने तरीके से आ रहे हैं, लेकिन कुछ होने वाला नहीं है। बिहार की राजनीति नहीं, आज भारत की राजनीति उधर चलेगी जिधर नीतीश कुमार चलेंगे। तो आप इसके लिए आश्वस्त रहिए, बिहार की राजनीति में जिधर नीतीश कुमार रहेंगे उधर बिहार की राजनीति जाएगी। वही इस राज्य की रोशनी है, वही इस देश की रोशनी है। तो ये छोटे मोटे जो बादल हैं, जो अंधेरे हैं, इनका कोई वजूद नहीं होता है सूरज के सामने।
क्या कहिएगा सर, मटिहानी विधानसभा में आप तो हैं ही, आपके पीछे जो है पूर्व विधायक नरेंद्र सिंह और बोगो सिंह भी आ रहे हैं, सुनने में आ रहा है इंदिरा देवी भी आ रहे हैं, क्या लग रहा है टक्कर इस बार कैसा रहेगा विधानसभा?
देखिए, पिछले बार भी चौदह लोग थे, हम लोग चौदह लोग मिलके लड़ रहे थे और उस वक्त जो इनकम्बेंट थे उनके पीछे हम भी थे और हमारे तरह और भी लोग थे। इस बार हम हैं, हमारे पीछे और लोग रहेंगे। ये तो प्रक्रिया है, सामान्य सी प्रक्रिया है। हर आदमी की ख्वाहिश होती है, किसी की ख्वाहिश होती है सिर्फ राजनीति करने की, कोई आ, आ, अपने मकसद से राजनीति करता है, कोई अपराधी किस्म का व्यक्ति होता है तो अपने अपराध के संरक्षण के लिए राजनीति करता है। आ, तो आ, सबके अपने अपने ख्वाहिश है। मेरी ऐसी कोई ख्वाहिश पहले भी नहीं थी। हम अचानक राजनीति में आए, लोगों के लोगों का विश्वास हम पे आ, उनका विश्वास हमको प्राप्त हुआ और मेरे लिए ज़िम्मेदारी है। ये राजनीति मेरी लोगों के लिए ज़िम्मेदारी है। इस ज़िम्मेदारी का मैं बखूबी निर्वहन करता रहूँगा। जब तलक लोग चाहेंगे तब तलक मैं करूँगा। बाकी सभी लोगों का स्वागत है। राजनीति में लोगों को आना चाहिए। मैं तो कहता हूँ अच्छे लोगों को राजनीति में आना चाहिए। ये किसी की कोई विरासत तो राजनीति होती नहीं है। आज हम हैं, कल कोई और होंगे, कल कोई और थे, तो ये तो चलता रहता है सिलसिला और ये सिलसिला चलता रहेगा।
तो इस बार बिहार का सियासत किस रूप में आप देखते हैं, क्योंकि एक तरफ डबल इंजन का सरकार है और एक तरफ जो है जनसुराज कह रही है कि हम भी पूरा तैयार हैं, पूरी तरह से तैयार हैं, तो क्या टक्कर डबल इंजन की सरकार जनसुराज को देगी या जनसुराज डबल इंजन की सरकार को?
नीतीश जी के कार्य की वजह से कोई टक्कर बिहार में कभी भी नहीं था। साजिशों के शिकार ज़रूर वो हो गए, लेकिन वो अपने आप में काफ़ी माहिर हैं। राजनीति के पिच पे उन्होंने जितनी आ, उनका शतक रहा है वो किसी का भी नहीं रहा है। जन स्वराज हो, ऐसी पार्टियां आती हैं जाती हैं। पिछले बार भी एक और पार्टी आई थी, उसका भी काफ़ी क्या नाम था उसका, प्लूरल्स, प्लूरल्स, प्लूरल्स जैसी पार्टी आई थी, इसी टाइप का हाइप करने का प्रयास किया था। तो आ, जो पीके हैं उनका भी एक अपना, उनकी भी एक महत्वाकांक्षा है, वो भी अपनी महत्वाकांक्षा पूरी करने के लिए राजनीति में आए हैं। वो भी अचानक से केजरीवाल बनने के प्रयास में है, लेकिन उनको किसी अन्ना की जरूरत उनको भी पड़ेगी तभी क्या। और बिहार केजरीवाल, बिहार दिल्ली नहीं, बिहार एक अलग तरीके की बिहार की राजनीति है। बिहार के युवा अलग तरीके हैं, बिहार के बुजुर्ग अलग तरीके के हैं, बिहार की महिलाएं जो सबसे वाइब्रेंट पॉलिटिकली हैं उनकी सोच अलग है। और बिहार में जितना विकास नीतीश कुमार जी ने पंद्रह सालों में कर दिया और जिसकी वजह से सबसे तेज गति से चलने वाली आर्थिक व्यवस्था ये बनी है, इसके लिए नीतीश कुमार को हमेशा से बिहार के तमाम तेरह चौदह करोड़ लोगों का साथ रहा है और आगे भी उन्हीं का साथ रहेगा। बाकी लोग राजनीति में आते हैं, अपना किस्मत आजमाते हैं, आजमाने दीजिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
बिहार में विधानसभा चुनाव में इस बार के मुख्यमंत्री के चेहरा कौन होंगे? क्या नीतीश कुमार डबल इंजन के सरकार में सटे हुए हैं, तो क्या नीतीश कुमार होंगे या कोई और होंगे?
नीतीश कुमार, नीतीश कुमार, नीतीश कुमार।
अभी हमारे साथ जो थे जेडीयू के गद्दावर नेता आप कह सकते हैं राजकुमार जी, और सत्तारूढ़ के सचेतक भी हैं। आ, सर से बातें करके काफ़ी अच्छा लगा। तमाम मुद्दों पे मैंने बात किया, चाहे वो बाढ़ से रिलेटेड हो, चाहे विधानसभा चुनाव को लेकर हो, तमाम मुद्दे पे बात किया। सर आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
तो इस तरह का वीडियो देखने के लिए हमारे केबी न्यूज़ नेटवर्क को फॉलो करें, सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बने रहें। कैमरामैन आदर्श के साथ मैं साकेत कुमार, धन्यवाद।